हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनम जैन, आप सभी देख रहे हैं sj sonam, जहां पर आप सभी को मिलती है हर दिन एक नई कहानी देखने के लिए। और आज की कहानी है काली कलूटी भाभी भाग चार। यदि आप सभी को यह कहानी पसंद आए तो कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि जब आप करेंगे चैनल को सब्सक्राइब तभी आपको पता चलेगा मेरी आने वाली हर कहानी के बारे में। और हाँ, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि जब आप करते हैं वीडियो को लाइक तो मुझे मिलती है नई नई कहानियाँ लिखने के लिए प्रेरणा। और कहानी को अपनों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। कहानी के तीसरे भाग में हम सभी ने देखा जब प्रिया अपनी भाभी से कहती है, भाभी आज मेरी दोस्त निशा की संगीत की रस्म है तो आप भी मेरे साथ चलिए। तब रश्मि प्रिया से जाने के लिए मना कर देती है। ये सोचकर यदि मैं प्रिया दीदी के साथ जाऊंगी तो आज भी सब मेरे काले रंग का मजाक बनाएंगे, जिस तरह प्रिया दीदी के जन्मदिन पर बनाया गया था, और फिर प्रिया दीदी की भी बेइज्जती होगी। और वह ऐसा नहीं चाहती थी कि उसकी वजह से प्रिया से कोई कुछ कहे, लेकिन प्रिया समझ जाती कि उसकी भाभी क्यों नहीं जा रही हैं। और वह अपनी भाभी को समझाते हुए कहती, भाभी लोग क्या कहेंगे, इस तरह से क्या आप घर से बाहर निकलना छोड़ देंगी, और वैसे भी निशा भी आपको अपनी भाभी ही मानती है तो आपको चलना चाहिए। प्रिया के बहुत समझाने के बाद रश्मि चलने के लिए तैयार हो जाती है। तब प्रिया की माँ प्रिया से कहती, आखिर तू इस बार भी इस काली कलूटी को अपने साथ लेकर जा रही है, भूल गई उस दिन क्या हुआ था। तो प्रिया ने कहा, फिर से वही बातें लेकर बैठ गई आप, मुझे आपसे कोई बहस नहीं करनी है। और जाकर प्रिया अपने कमरे में तैयार होने रखती है। थोड़ी देर में प्रिया और रश्मि निशा के संगीत में जाती हैं, जहां वही होता है जिस बात का रश्मि को डर था, वहां उसके काले रंग का मजाक बनाया जाता है। प्रिया की दोस्त अंजलि और निधि कहती हैं, लो आ गई प्रिया की काली कलूटी भाभी, लेकिन कहते हैं ना इंसान को अपनी करनी का फल मिलता है। अंजलि बार बार प्रिया की भाभी का मजाक बना रही थी, तभी अंजलि का दुपट्टा टेबल में बीत कर फट जाता है, जिसके बाद सब अंजलि का मजाक बनाते हैं, लेकिन यह सब रश्मि भाभी को पसंद नहीं आता और वह जाकर अंजलि की मदद करती। उसके बाद अंजलि को अपनी गलती का एहसास होता है और वह रश्मि भाभी से माफ़ी मांगती। थोड़ी देर में निशा, अंजलि और निधि रश्मि भाभी से कहती कि आप गाना गाइए, आपकी आवाज़ कितनी मधुर है। तब रश्मि गाना गाने के लिए हाँ तो कह देती, लेकिन उसे इस बात का डर था कि अब सब लोग मेरे काले रंग का मजाक बनाएंगे, पर ऐसा कुछ नहीं होता। जब रश्मि गाना गाती तो सब उसकी मधुर आवाज़ को सुन रहे थे, उसके काले रंग को कोई नहीं देखता। जिसके बाद प्रिया अपनी भाभी से कहती, भाभी मैंने कहा था ना एक दिन वह आएगा जब सब आपकी खूबी को देखेंगे, आपके रंग को नहीं, और आज वही दिन आ गया। चारों तरफ रश्मि की आवाज़ की तारीफ हो रही थी। तब प्रिया अपनी माँ को फ़ोन लगाकर कहती, लीजिए सुनिए माँ अपनी बहू की तारीफ। लेकिन प्रिया की माँ को वह बर्दाश्त नहीं होती और वह गुस्से में फ़ोन रख देती।
जिसके बाद रश्मि सोचती है, मैंने भाभी के अंदर की खूबी सबको बता दी और आज सब भाभी की तारीफ़ कर रहे हैं, लेकिन एक मेरी माँ है जिन्हें भाभी के अंदर की बुराइयाँ ही दिखती हैं। शायद अब तो माँ की आदत हो गई है भाभी के अंदर बुराई देखने की। अब कहानी में आगे देखते हैं रश्मि के साथ और क्या क्या होता है। अपनी तारीफ़ सुनने के बाद रश्मि बहुत खुश होती और आज पहली बार रश्मि ने अपनी तारीफ़ सुनी होगी। रश्मि और प्रिया पायती में बहुत मस्ती करते और उसके बाद प्रिया और रश्मि अपने घर के लिए निकलती। प्रिया फ़ोन पर बातें कर रही थी, तभी सामने से एक ट्रक आता। रश्मि ट्रक को देख रही थी और प्रिया को बचाने के लिए उसे धक्का देती। रश्मि प्रिया को तो बचा लेती, लेकिन उसका एक्सीडेंट हो जाता, जिसके बाद प्रिया बहुत घबरा जाती है और रश्मि को हॉस्पिटल लेकर जाती। और प्रिया अपने घर पर अपने भैया को फ़ोन लगाती तो प्रिया के भैया कहते, प्रिया तुम और रश्मि कहाँ हो? मैंने कहा था ना जल्दी आ जाना, जल्दी घर आओ, माँ ने तो पूरा घर सिर पर उठा कर रखा है। प्रिया रोने लगती। तब रोहित कहता, क्या हुआ प्रिया, तुम रो क्यों रही हो? तभी प्रिया की माँ कहती है, उस काली कलूटी के साथ गई है तो रोएगी ना, किसी ने मजाक बना दिया होगा, इसलिए मैं मना करती हूँ उसे अपने साथ लेकर मत जाया कर। पर प्रिया मेरी सुनती कहाँ है। अब कहो उससे रोना बंद करे और दोनों घर पर आ जाएं, इतनी रात हो गई है और यह दोनों घर के बाहर हैं। तब रोहित कहता, प्रिया तुम रोना बंद करो और पहले घर पर आओ। तब प्रिया रोते हुए कहती, वो भाभी। रोहित कहता, क्या हुआ रश्मि को, वह ठीक तो है ना, किसी ने कुछ कहा क्या उससे? प्रिया रोते हुए कहती, भाभी का एक्सीडेंट हो गया है और मैं भाभी को लेकर अस्पताल जा रही हूँ। तब रोहित ने कहा, क्या, कैसे हुआ और तुम कहाँ हो, बताओ मुझे, मैं अभी आता हूँ। प्रिया रोहित को बताती कि मैं फ़ोन पर बात करते हुए रोड क्रॉस कर रही थी, तभी सामने से ट्रक आता तो भाभी ने मुझे धक्का दिया और उनका एक्सीडेंट हो गया। कहते हुए प्रिया रोने लगती। रोहित कहता, तुम मुझे बताओ तुम हो कहाँ? प्रिया रोहित को एड्रेस बताती और रोहित अपने माता पिता के साथ अस्पताल पहुँचता। रोहित डॉक्टर से पूछता, कैसी है मेरी रश्मि, ठीक तो है ना? तब डॉक्टर ने कहा, अभी कुछ कहना मुश्किल है, बहुत खून बह चुका है, अभी हम कुछ कह नहीं सकते। अंदर डॉक्टर प्रिया का ट्रीटमेंट कर रहे थे और बाहर पूरा परिवार भगवान से प्रार्थना कर रहा था। प्रिया रोहित से रोते हुए कहती, भैया मेरी वजह से भाभी की ये हालत हो गई, यदि भाभी को कुछ हुआ तो मैं अपने आप को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगी। रोहित प्रिया को समझाते हुए कहता, तुम चिंता मत करो, रश्मि को कुछ नहीं होगा। रोहित खुद भी बहुत दुखी था क्योंकि वह रश्मि से बहुत प्यार करता था। सभी भगवान से प्रार्थना कर रहे थे। प्रिया देखती कि उसकी माँ हॉस्पिटल के मंदिर में भगवान से प्रार्थना कर रही है। तब प्रिया ने कहा, माँ आप प्रार्थना कर रही हैं, वह भी भाभी के लिए, आपको तो खुश होना चाहिए, आप ही तो कहती थी भाभी इसी घर में रहेगी, थोड़ी ना इससे मुक्ति मिल जाएगी, आप यही चाहती थी ना कि आपको भाभी से मुक्ति मिल जाए।
तब प्रिया की माँ ने रोते हुए कहा, ऐसा मत कहो बेटी, मैं तो भगवान से यही प्रार्थना कर रही हूँ कि मेरी रश्मि बहुत जल्द से जल्द ठीक हो जाए। तब प्रिया ने कहा, आपकी रश्मि बहू, अभी तक तो आप भाभी को अपनी बहू तक नहीं मानती थी, तो आज आपके विचार इतनी जल्दी क्यों बदल गए? क्योंकि उन्होंने मेरी जान बचाने के लिए अपनी जान दांव पर रखा थी। आप तो कर तक भाभी को देखना तक पसंद नहीं करती थी। जिस भाभी से आप इतनी नफरत करती थी, आज उन्हीं ने मेरी जान बचाने के लिए अपनी जान दांव पर रखा थी। आज मेरी वजह से वह ज़िंदगी और मौत से लड़ रही हैं। याद है ना माँ, मैंने एक दिन कहा था भाभी को इतने ताने मत दीजिए कि एक दिन आप अपनी ही नज़रों में गिर जाएं। आज आपको खुद में ही शर्मिंदगी हो रही होगी। आपने जिस बहू से इतनी नफरत की, आज उसने ही आपकी बेटी की जान बचाई। आज सब भाभी की मधुर आवाज़ पर तालियां बजा रहे थे, लेकिन आपसे तो आज भाभी की तारीफ तक नहीं सुनी गई थी, तो आज क्यों भाभी के लिए इतनी प्रार्थना कर रही हैं? तब प्रिया की माँ शोभा जी रोते हुए कहती, बस कर बेटी, बस कर, और मुझे कितना शर्मिंदा करेगी। सच तो यह था कि मैं भी प्रिया बहू की अच्छाइयों को जानने लगी थी, लेकिन बस मानने से इनकार कर रही थी। ना जाने क्यों इसमें सिर्फ बुराइयां ही देखती थी, पर सच यही है, यदि वह तेरी जान बचाने के लिए भी अपनी जान की कुर्बानी ना देती और उसका एक्सीडेंट हो जाता तो भी मैं आज उसकी जान के लिए प्रार्थना करती। मैंने कभी भी रश्मि बहू से अच्छे से बात नहीं की, उसके रंग पर हमेशा उसे ताना देती रही, उसकी प्रशंसा नहीं सुनी, उसके अंदर की खूबी नहीं देखी। लेकिन इसका मतलब यही नहीं कि मैं यही चाहूँगी कि वह इस दुनिया में ही ना रहे। ना जाने क्यों मुझे उसके काले रंग से इतनी नफरत थी कि मैं उसे देखना तक पसंद नहीं करती थी, लेकिन आज मुझे अपनी सारी गलतियों का एहसास है। मुझे रश्मि के साथ कभी भी बुरा व्यवहार नहीं करना था और मैं अपनी हर गलती मानने के लिए तैयार हूँ, रश्मि से भी माफ़ी मांगने के लिए तैयार हूँ। बस एक बार मेरी भगवान सुन ले और रश्मि को पहले की तरह सही कर दे। तब प्रिया रोते हुए कहती, काश भगवान हम सबकी सुनने और रश्मि भाभी ठीक हो जाएं। पूरे पाँच घंटे बाद डॉक्टर कहते, अब रश्मि खतरे से बाहर है और आप में से कोई एक रश्मि से मिल सकता है। यह सुनकर सब खुश हो जाते, आखिरकार भगवान ने सबकी सुन ली थी। तब रोहित कहता, मैं जाकर रश्मि से मिलूंगा। तब शोभा जी ने कहा, मैं रश्मि की गुनहगार हूँ, मुझे एक बार उससे मिल लेने दो, मैं रश्मि से अपनी गलतियों के लिए माफ़ी मांगना चाहती हूँ। रोहित हाँ में सिर हिला देता और शोभा जी रश्मि से मिलने के लिए जाती, उससे कहती हैं, आज तक मैंने तुम्हारे साथ कितना गलत व्यवहार किया, तुम्हारे रंग को लेकर हमेशा तुम्हें बुरा भला कहती रही, उसके लिए मुझे माफ़ कर दो।
तब रश्मि ने कहा, माफ़ी मांग कर मुझे शर्मिंदा मत कीजिए। पूरे एक हफ्ते बाद रश्मि की हालत में सुधार होना शुरू हो जाता और डॉक्टर कहते कि अब आप रश्मि को लेकर घर जा सकते हैं और रश्मि अपने घर आ जाती है। शोभा जी और उनका पूरा परिवार रश्मि की बहुत केयर कर रहा था। शोभा जी वक्त पर रश्मि को खाना देती, उसकी दवाइयों का ख्याल रखती। प्रिया भी अपनी भाभी का बहुत ख्याल रख रही थी। धीरे धीरे रश्मि की हालत में सुधार होता गया और कुछ दिनों बाद वही पहले की तरह ठीक हो गई। शोभा जी ने फिर कभी भी रश्मि के काले रंग पर उसे ताना नहीं दिया, जिससे पूरा परिवार खुश था। और रश्मि के परिवार की खुशियाँ तब चार गुनी हो गईं जब सबको पता चला कि रश्मि माँ बनने वाली है। पूरा घर बहुत खुश था, लेकिन रश्मि एक बात से चिंतित थी, कहीं मेरी तरह मेरी आने वाली संतान का रंग भी काला ना हो, जो जो मैंने देखा है उसे ना देखना पड़े। वह हर दिन भगवान से यही प्रार्थना कर रही थी कि मेरी आने वाली संतान गोरी हो, क्योंकि वह जानती थी कि दुनिया काले रंग का मजाक बनाती है और मेरी आने वाली संतान को वह सब ना देखना पड़े जो मैंने कभी देखा था। वक्त निकलता गया और एक दिन वह आया जब रश्मि ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया। और जब रश्मि ने अपनी बेटी को देखा तो वह दुखी हो गई, क्योंकि उसका रंग भी काला था। रश्मि रोने लगी। तब रश्मि की सास ने पूछा, क्या हुआ बहू, तू रो क्यों रही है? रश्मि ने कहा, मम्मी जी, मेरी बेटी का रंग काला है, इसके साथ भी वही होगा जो अभी तक मेरे साथ होता आया है। इसे भी दुनिया के ताने सुनने होंगे, इसे भी अपने रंग के कारण लोगों की नफरत झेलनी होगी और मैं यही नहीं चाहती। इतनी ही प्रार्थना की थी कि मेरी आने वाली संतान का रंग गोरा हो, फिर भगवान ने मेरी क्यों नहीं सुनी? शोभा जी ने कहा, कैसी बातें कर रही हो रश्मि, हमारी बेटी का रंग उसकी पहचान नहीं होगा, जो उसके अंदर की खूबियाँ हैं वही उसकी पहचान होगी और यह दुनिया उसे उसके रंग से नहीं उसकी खूबियों से जानेगी, क्योंकि किसी भी इंसान का रंग उसका भविष्य तय नहीं करता और तुम्हें तो ऐसी बातें करना भी नहीं चाहिए। तब रश्मि कहती है, माँ हूँ ना, इसलिए घबरा गई थी, लेकिन आपने सच कहा, मेरी बेटी इतनी प्रतिभाशाली होगी कि कोई उसके रंग का मजाक भी नहीं बना पाएगा। आप सभी को ये कहानी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, क्योंकि आप चैनल को करेंगे सब्सक्राइब तभी आपको मेरी आने वाली हर कहानी के बारे में पता चल सके। और कहानी को अपनों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.